हेलो दोस्तों, नमस्कार। Devbhoomi Education Uttarakhand के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। उत्तराखंड भर्तियों की अपडेट के साथ आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। UKSSSC अक्टूबर से नई भर्ती के विज्ञापन निकालेगा। गत वर्ष के भर्ती विवादों को पीछे छोड़ उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग नई भर्ती प्रक्रिया शुरू करने जा रहा है। उत्तराखंड के पास LT कला के साथ BPDO सहित विभिन्न विभागों के 500 से अधिक पद विज्ञापन के लिए उपलब्ध हैं। आयोग अक्टूबर तक नई भर्ती प्रक्रिया करने जा रहा है। बीते साल जुलाई में स्नातक स्तरीय भर्ती परीक्षा में पेपर लीक का मामला सामने आने के बाद UKSSSC का कामकाज पटरी से उतर गया था। सरकार ने समूह स्तर की 2 दर्जन भर्तियों की जिम्मेदारी लोक सेवा आयोग को सौंप दी थी। जब UKSSSC ने पिछले साल तमाम विवाद निपटा लिए, साथ ही परीक्षा को जरूरी प्रिंटिंग प्रेस, पेपर सेटर और परीक्षकों का चयन भी कर लिया है। आयोग ने कार्मिक विभाग को पत्र लिखकर समूह की परीक्षाओं का जिम्मा लेने का भी पत्र भेजा है। सचिव कार्मिक शैलेश बगोले ने बताया कि इस पर विचार किया जा रहा है। आयोग के अध्यक्ष GS Martolia ने बताया कि आयोग के पास बीती LT भर्ती में कला वर्ग के 262 पदों का अधियाचन पहले से ही तैयार है। BPDO और JE सहित विभिन्न विभागों के अधियाचन भी लंबित हैं, इसलिए इन पर भर्ती हो सकती है। आयोग अक्टूबर में भर्ती के विज्ञापन निकालेगा, जब तक पूर्व में चल रही प्रक्रियाओं में नियुक्ति की संस्तुति दी जाती है। आयोग परीक्षा कराने के लिए तैयार है और पूर्व में स्थगित परीक्षाएं को कुशलता से आयोजित करने के साथ ही उनका रिजल्ट भी जारी कर दिया गया। हमने शासन को नए अधियाचन उपलब्ध कराने को कहा है। GS Martola जो अध्यक्ष हैं UKSSSC, इनका स्टेटमेंट यहाँ पे आया है। तो फ्रेंड्स, उत्तराखंड में UKSSSC जल्दी भर्ती निकालेगा और यहाँ पे कौन कौन सी भर्ती आ रही है इसका विवरण RTI के माध्यम से यहाँ पे प्राप्त हुआ है। सबसे पहले जो भर्ती आएगी इसमें सबसे ज़्यादा जो पद हैं, जो 500 पद हैं, कनिष्ठ सहायक के 500 प्लस पद हैं। कनिष्ठ सहायक के जो भर्ती है इसमें 500 पद आने हैं। उसके बाद जो VDO VPDO, VDO के 130 पद नए आने हैं, स्नातक इसके लिए योग्यता है। VDO के 107, VDO के 7 पद आने, स्नातक इसकी योग्यता है। अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी में 5 पद हैं, ग्रेजुएशन इसके लिए क्वालिफिकेशन है। प्रवर्तन सिपाही के 14 पद, आबकारी आयुक्त के 5 पद जिसके लिए ग्रेजुएशन है और प्रवर्तन सिपाही के लिए 10वीं पास, आबकारी सिपाही के 100 पद और इसमें 500 पद कनिष्ठ सहायक के UKSSSC के पास अधियाचन के बाद इसमें भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। तो ये था पदों का विवरण। UKSSSC अक्टूबर से नई भर्ती विज्ञापन निकालेगा और इन किन पदों पर यह भर्ती आने वाली है तो यहाँ पे पूरा विवरण इसमें दिया गया है। आप देख सकते हैं, आबकारी सिपाही, प्रवर्तन सिपाही, आबकारी आयुक्त, VDO VPDO, अल्पसंख्यक कल्याण और UKPSC के माध्यम से भी भर्ती आने वाली है। अभी जो सबसे मोस्ट अवेटेड पोस्ट है RO ARO का विज्ञापन आना शेष है। इसमें अभी अधियाचन संबंधित कुछ अड़चनें आ रही हैं। और दूसरा जो है ईओ के 63 पदों पर भर्ती होनी है। और नेक्स्ट जो अपडेट है, हाईकोर्ट में भर्ती आने का मौका। उत्तराखंड हाईकोर्ट ने पर्सनल असिस्टेंट के 11 पदों के लिए भर्तियां निकाली हैं। इसमें 500 रुपये आवेदन शुल्क रखा है। आवेदन की अंतिम तिथि 11 अगस्त तय की है। नौकरी के संबंध में हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल अनूप संगल की ओर से विज्ञप्ति जारी की गई है और विज्ञप्ति के मुताबिक पर्सनल असिस्टेंट के लिए स्नातक होना अनिवार्य है। साथ ही हिंदी अंग्रेजी टाइपिंग के साथ शॉर्ट हैंड में दक्षता मांगी गई है। लिखित परीक्षा से पहले टाइपिंग शॉर्ट हैंड की परीक्षा होगी। 40 शब्द प्रति मिनट की टाइपिंग से 100 शब्द प्रति मिनट शॉर्ट हैंड की स्पीड जरूरी है। पदों के लिए उत्तराखंड के 21 से 42 साल तक के युवा इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन का फॉर्मेट ऑफलाइन भरकर स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजा जाएगा, जिसकी अधिक जानकारी हाईकोर्ट की वेबसाइट पर जाके आप प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट जो भर्ती है, नैनीताल बैंक में 110 पदों पर भर्तियां निकली हैं। नैनीताल बैंक में मैनेजमेंट ट्रेनी और क्लर्क के 110 पदों पर भर्ती निकली है। यह नियुक्तियां बॉन्ड आधारित है। मैनेजमेंट ट्रेनी के 60 और क्लर्क के 50 पद हैं। मैनेजमेंट ट्रेनी के लिए 50% अंकों के साथ स्नातक और कंप्यूटर का ज्ञान अनिवार्य है। इसके अलावा बैंक या किसी NBFC में 2 साल का कार्य अनुभव भी जरूरी है। वहीं क्लर्क पद पर भी स्नातक और NBFC में 2 साल के अनुभव को वरीयता दी जाएगी। और 27 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन बैंक की वेबसाइट पर किए जा सकते हैं। तो ये भर्तियों से संबंधित अपडेट है। 12वीं पास के लिए UKPSC के माध्यम से उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने प्रयोगशाला सहायक के 107 पदों पर, lab_assistant के 107 पदों पर भर्ती निकाली। इसमें जो क्वालिफिकेशन है 12वीं पास। तो यह भर्तियों का विवरण हमने देखा। UKSSSC और UKPSC के माध्यम से जो नेक्स्ट भर्तियां आने वाले, आप सभी कैंडिडेट्स तैयारी में जुट जाएगा। जिस भी कैंडिडेट का अभी सिलेक्शन हाल ही के एग्जाम में नहीं हुआ है, वो आगे में एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। काफ़ी पद UKPSC और UKSSSC के माध्यम से आने वाले हैं। नेक्स्ट अपडेट है, वन दरोगा पदों की शारीरिक दक्षता परीक्षा आज से। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की वन दरोगा शारीरिक दक्षता परीक्षा सोमवार से Rajiv Gandhi international cricket stadium Raipur में शुरू हो रही है। 2 दिवसीय शारीरिक दक्षता परीक्षा में पुरुष अभ्यर्थियों को 25 किलोमीटर की दूरी 4 घंटे में और महिला अभ्यर्थियों को 14 किलोमीटर की दूरी 4 घंटे में पूरी करना अनिवार्य है। तो इसके आधार पर यहाँ पर श्रेष्ठता सूची बनाई जाएगी। ये वन दरोगा की जो फिजिकल एग्जाम है वो आज से हो रहा है। एग्जाम से जुड़ी खबरें अब नेक्स्ट है उत्तराखंड करंट अफेयर की खबरें। पहली है, पहली सेब नीति का प्रस्ताव तैयार। 5 हेक्टेयर क्षेत्र में नए बगीचे लगाने को सरकार देगी प्रोत्साहन। प्रदेश में सेब उत्पादन और मार्केटिंग को बढ़ावा देने के लिए पहली सेब नीति फर्स्ट एप्पल पॉलिसी का प्रस्ताव तैयार हो गया है। इस नीति को 5 हेक्टेयर क्षेत्र में नए सेब के बगीचे लगाने के लिए सरकार किसानों को प्रोत्साहित करेगी। 0.2 और 20 हेक्टेयर तक भूमि वाले किसान सेब बगीचे तैयार कर सकते हैं। प्रदेश में हरिद्वार और उधम सिंह जिले को छोड़कर शेष 11 जिलों के पर्वतीय क्षेत्रों में सेब का उत्पादन किया जाता है, लेकिन अभी तक उत्तराखंड, हिमाचल और जम्मू कश्मीर से सेब उत्पादन में पीछे है। प्रदेश में उत्तरकाशी सेब उत्पादन में अग्रणी है। कुल 25,785 हेक्टेयर क्षेत्र में लगभग 62,000 मीट्रिक टन सेब का उत्पादन किया जाता है। पहली बार सेब नीति लागू कर सरकार उत्पादन बढ़ाने पर जोर है, जिससे किसानों के पास कम ज़मीन है। जिन किसानों के पास कम ज़मीन है उन्हें भी सेब की खेती के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। नीति 0.2 हेक्टेयर से 20 हेक्टेयर तक के सेब बगीचे लगाने के लिए सरकार उन्नत किस्म के सेब के पौधे मुहैया कराएगी और सेब के पौधे मुहैया कराने तथा तकनीकी जानकारी के लिए कंपनियों को प्रोत्साहित किया गया। तो प्रस्ताव यहाँ पे तैयार हो चुका है। पहली सेब नीति तैयार, 5 हेक्टेयर क्षेत्र में 0 पॉइंट से 20 हेक्टेयर तक सेब के बगीचे बनाने की नीति में इसका प्रावधान किया गया है। दूसरी करंट अफेयर की न्यूज़ है उत्तराखंड से। प्रदेश में भव्य तरीके से होंगे 38वें राष्ट्रीय गेम। खेल मंत्री रेखा आर्य ने कहा है कि प्रदेश में 38वें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन भव्य तरीके से होगा। इसके लिए तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। उन्होंने यह बात आमवाला स्थित राज्य स्तरीय कौशल युवा विकास एवं विभागीय प्रशिक्षण केंद्र का निरीक्षण करते हुए कही है। टेबल टेनिस, बैडमिंटन हॉल के पूरी तरह से तैयार होने के बाद यहाँ कराटे, टीटी और बैडमिंटन प्रशिक्षण कैंप शुरू किए जाएंगे। खेल मंत्री ने निरीक्षण के दौरान अधिकारियों को इसी महीने शेष निर्माण कार्य पूरा करने के निर्देश दिए हैं। तो यहाँ पे जो 38वें राष्ट्रीय गेम्स हो रहे हैं ये उत्तराखंड में हो रहे हैं। <clears throat> नेक्स्ट करंट अफेयर की न्यूज़ है, राज्य तितली का नाम बदलकर बोर्ड ने अब नया नाम के लिए सहमति बन गई है। बोर्ड ने राज्य तितली कॉमन पिकॉक पेपेलियो बियानार का नाम बदलने पर सहमति दे दी है। अब जल्द इसका नोटिफिकेशन आएगा। राज्य तितली का नाम अब वूली वेंडेड पिकॉक के नाम से जाना जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये करंट अफेयर की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज़ है, आप इसको नोट कर लीजिएगा, आगामी एग्जाम में पूछा जा सकता है। राज्य तितली का नाम जो बदला गया है, पहले इसका नाम पेपलियो बियानार था, कॉमन पिकॉक के नाम से जाने से, अब इसका नाम रखा जाएगा वूली वेंडेड पिकॉक। तो ये आगामी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट अपडेट है, चमोली की गोल्डन गर्ल मानसी नेगी ने चीन में जीता कांस्य। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी खेलों की टीम परिषद में भारत का परचम लहराया। चमोली जिले की गोल्डन गर्ल मानसी नेगी ने चीन में चल रही वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेमों में 30 किलोमीटर में कांस्य पदक जीता है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की न्यूज़, आज की करंट अफेयर न्यूज़ और एग्जाम से जुड़ी हुई खबरें। Thanks for watching. जल्द मिलते हैं नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।